नमस्कार मकर राशी राशी फल 2022 फेलवरी महिना इस महिना मकर राशी वालों को कारियम में धीर सफलता धीर प्रग्यत्ती रहेगा सरिर मन इनका बहुत अच्छा रहेगा आय क्रम दिरे दिरे बढ़ेगा और जो चाहते हैं वो प्राप्ति का योग है विवसाय में स्वाधिन विकास और पढ़ाई लिखाई परिक्षा एक्जामिनेशन में सफलता का योग है बिस्तार से मकर राशी लग्नमे सनी देव और सूरिय बुद्ध दित्यस्तान पेगुरू पंचम में राहू और इलेबंथ हाउस केतु द्वादस में सुक्र और मंगल इस मेहना का ग्रह सिती अब विचार करेंगे स्वास्त लग्नेश लग्नमे लेकिन अस्टमेश सूरिय लग्नमे सस्टेश बुद्ध लग्नमे छे आर्ट रोग रिपोरण मुरत्य तुल्य पीड़ा चोज जफेट एक्सिडेंट दोनों का लड्ड लग्नमे होने से मकर राशी वाले कहां से अच्छा हो जाएंगे स्वास्त को हम हंडेट परसेंट अच्छा कैसे कहेंगे लेकिन 13 फेबुरारी के बाद सुर्य देव मकर राशी से कुम्ब में गोचर कर जाएंगे तेरा के बाद मकर राशी वालों का स्वास्त में उन्नती परिलिक्षित होगा उसके बाद स्वास्त के बाद सिक्षा एजुकेशन पंचमस्तान सुक्रदेब द्वादस में मंगल के साथ चतुर्थस के साथ स्वाविक बाद है सिक्षा खेत्र बहुत अच्छा तो नहीं है क्योंकि राहू भी बेटे पढ़ेंगे पढ़ाई होगा लेकिन राहू अने के कारण पढ़ाई में आप होग अच्छानक डेवलोप्पेंट अच्छानक डाउंफन अब बात करेंगे प्रेम संपर्ख लावेफेर बहुत अच्छा इस मैना आपको प्रेम संपर्ख नहीं किलेगा थोड़ा सा बाणी पे संग संयम रखेंगे क्रोध आएगा आपके पाटनर के साथ जिद्धी सभाब रहेगा इसलिए प्रेम संपर्ख बहुत ज़दा अच्छा नहीं किलेगा अब बात करेंगे दामपत्ति सब्तम हाउस कर्क रासी चंद्रमा अधिपती लिकिन सब्तम के उपर सनी सूरिय मंगल का दृष्टी है सभाबि दामपत्त जिवन तीन भाब ग्रोह का दृष्टी के कारण थोड़ा सा प्रेडित रहेंगे बिनाफालतु का सब्तम डाउट जमिला जंजट जगड़ा मत पार्थक्यो मनमालिन्यो उपर से सनी काई साड़े साती मध्यम चरणा इसे तू भी थोड़ा सा समस्या रहेगा अब बात करेंगे भाग्य का भाग्ये बुद्ध मजबुत अवस्ता में है तो भाग्य का साथ तो रहेगा उसके बाद करमस्तान सुक्र अधिपति द्वादस में करम खेत्र में उठा पटक रहेगा लेकिन अच्छा रहेगा जो चाहोगे वो कर सकते हो लेकिन 100% पोजिटिव का साथ नहीं किया जा सकता अब आगे लाब और फिनांस द्धन दुत्यस्तान पे गुरू और लाब खेत्र में के तो अचानक घन प्राक्ति का ही होगे लेकिन मेहनत ज्यादा खर्चा बिना फाल दुकाओ मंगल और सुक्र द्वादस में हैं तो स्वाविक बात है अंचाह खर्चा तो हो गई अब बात करते हैं चंद्रास्टम मकर रासी मालों का 17-18 अश्टम चंद्र चूर चपेट एक्सिडेंट मानसिक अबसाद सारीरिक पीड़ा फेवलरी महिना द्वादस चंद्रम 26 और 27 12 द्वादस चंद्रमा में अंचाहिक खर्च कार्य में बाधा मानसिक अवसाद मानसिक दुख अब विस्तार पुर्वक मकर रासी बालों के लिए एक और दो तरिक सारीरिक पीड़ा कार्योहानी होगा 3-4-5 परुपकार और मन में अकांख्या 6-7 कर्मप्रवण 8-9 धनप्राप्ती सुक्संदोस 10-11 तारिक गात चंद्र और भय 12-13-14 संतोसी शांती आनंद मस्ती मिलेगा 15-16 तारिक फेबरारी को थोड़ा पराधिंता कानुभब करेंगे 17-18 प्रसंसा और संगठानी कारियों में ब्रस्त रहेंगे 19-20 कुरोध ब्रद्री होगा 21-22 पढ़ाई लिखाई में मन बहुत अच्छा लगेगा 24-25 सत्रु हानी सत्रु से हानी विश्वास घातकता 26-27-28 नुतन वित्र से संपर्क संबंद इस प्रकार की इस मैना का रासिफल है बड़िव अच्छा लगे तो लाइक से आर कॉमेंट सब्सक्राइब करिए कुंडली बिसलेशन या आस्टलोजी सिखने के लिए आस्टलोजी गुरुकुल 9437-580-589 या फिर 9938-727-418 धन्यवाद नमस्कार